निश्चे का समाचार आज अकबारों में परमुक्ता से छपा है और मुझे लगता है कि अगर सरकार ऐसा कोई कदम उठा रही है निश्चेत रूप से दुरबाग्या पूरुन है आज करोना महामारी के चलते लोगों की आर्थिक स्थिती बहुत खराब है और सरकार को इस तर दान मंत्री मोदी ने 20,000 क्रोड का जो पैकेज दिया 20,000 क्रोड का जो पैकेज दिया समाचार को कितना मिला ये बताएं पाइं सरकार को चंदार देने के लिए आम लो गरीबों की मदद करने के लिए परोना काल में आम लो cOS लेकिन आम लोगों को रहा का है टैक्स की मा向 आम लोगों पर पड़ रही है इन्होंने जो पीडिया शिस्टम है उसमें भी जो है बहुत लोगों को उस सिस्टम से भार किया और अब जिस दंक से इन्होंने जो किराया बढ़ाया है मुझे लगता है गलत है सरकार को चाहिए कि तुरंट परभाव से अगर ऐसा कोई निर्णिया ले रही है उस पे रोक लगाए जनता इसको मानने वाली नहीं है और कॉंग्रेस पार्टी इस बात को लेके पूरी मुखर है हम इस मुद्वे जल्दी ही सड़कों पर आने वाले हैं मुझे यह लगता है कि जिस धंग से डीजल और पेट्रॉल के दाम बढ़े हैं सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा उस पे हमको आपकती है क्योंकि इस वक्त जो क्लूड आयल है विश्व बजार में बहुत ज्यादा सस्ता है लेकिन सरकार ने बजाए रहा देने के जो हमने इस इशू को लेकर प्रदेश तरपर जिलास तरपर हमने अंदोलन भी किया है हमने इस मुझे को उठाय प्रदर्शन भी कि है हमारा यह माना है कि सरकार को डीजल और पेट्रॉल पे जो बड़े हुए दाम है वो वापिस लेने चाहिए और हिमाचल सरकार ने जो वैट अगर कम होगा तो निशी तो पे जो है कराय में बड़ातरी नहीं होगी तो सरकार को डीजल और पे जो वैट लगा है वो भी कम करने की जरूरत था जन्वरोदि फैसला है क्योंकि मुझे यह लगता है कि जिस धंक से जहराम सरकार हमाचल में फैसले ले रही है पहले तो लोग बगाइर किसी पर्मिशन के हिमाचल में आ रहे हैं और करिजगा पकड़े जा रहे हैं कि आपने कुली दावत दे दिये कि हिमाचल में आऊ करों दा आ मैं हमा चले मुख्य मंत्रिय। पहले वो कहते थे कि हम हिमाचर को कॉरंटीन डैस्टीनेशन बनाने वाले हैं। लेकिन जिस दंग से हिरोध हुआ, आज उन्होंने केंदर सरकार के दबाव में आकर ये फैसरा लिया, पूरी हमारी सिमाए खुल लिया। कोई भी बेरोक तोक यहां आ सकता है। एक बहुत सरकार ने अब बिजली के दामों में भी ब्रागong किया है। हमाचर जो पैदा करता है। यहां तो सब्से के दान से तयरे लेकिन लोगों पर अन्हेवश्य अरुद रूम में बनता है। सिमिंट के दाम लगातार जो है बढ़ते आए सरकार का उस पर भी कोई जन्तर नहीं और अब सरकार में जो ही फैसरा लिया है जो करायों में विलती कर लिया सरकार निश्चे तोर पे लोगों में बहुत जादा रोश है और कॉंग्रेस पार्टी एक विपक्ष दल होने के नात जन्तर के साथ खड़ा है हम सडकों में आके इसका विरोद करें